Hi, actually when it's math it must be Maths by Amiya. Welcome again to the world of Maths by Amiya. तो ये दूसरा Doubts है आपके सामने एंड ये आपका Doubts है, तो मैं चाहता हूं कि आप वीडियो को पॉज करो और इस क्वेश्चन को सॉल्व करो। क्वेश्चन बहुत बेसिक है, बहुत ईजी है, दिमाग लगाइए। मैं ट्राई करूंगा the toughest and the viral question को the easiest way possible solve करने के लिए। तो चलिए कीजिए वीडियो को पॉज और क्वेश्चन को कीजिए आप solve. I hope you have solve this question. बहुत बेसिक सा है। पहले मैं आपको कॉन्सेप्ट बताता हूं कि अगर मैं मान लूं कि आपके पास एक फ्रैक्शन है three by two, which one is more than one, जिसको हम लोग बोलते हैं इंप्रॉपर फ्रैक्शन। अगर मैं दोनों साइड अगर सेम नंबर वन वन ऐड कर दूं तो ये दिखेगा फोर बाई थ्री। कौन बड़ा होगा आपको बताओ, थ्री बाई टू बड़ा होगा या four by three? Improper fraction में अगर आप वन ऐड करते हो तो नंबर हो जाता है छोटा। मैं इसी पे काम करना चाहूंगा और इस क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करूंगा। आपको करना क्या है, आपको कुछ एडजस्टमेंट करनी है और क्वेश्चन को करना है सॉल्व, और हमें जो बेसिक हमारा फ्रैक्शन का कॉन्सेप्ट है उसे यूज करना है। तो चलिए इस क्वेश्चन को करते हैं सॉल्व। आपका लिखा हुआ क्या है, एन। मैं ऐसा करता हूं एन डैश एक नया नंबर लिखता हूं जिसमें सबको एक एक बढ़ाते हैं। ये टू बाई वन है तो मैं इसको लिखता हूं थ्री बाई टू, एक बढ़ाया। इसको मैं लिखता हूं फाइव बाई फोर, एक मैंने बढ़ाया। इसको लिखता हूं सेवन बाई सिक्स, एक बढ़ाया। इसको मैं लिखता हूं नाइन बाई एट, एक एक बढ़ाया है। यहां लिखता हूं four zero one divide by four hundred, एक एक बढ़ाया और मल्टीप्लाई कर दिया है। तो अब आप ये बताओ एन और एन डैश में कौन बड़ा होगा, आपको ये बताना है। आपने कहा सर आपने तो अभी बताया था कि जब आप एक बढ़ाते हो तो नंबर छोटा होता है, तो मुझको पता है कि ये छोटा है, ये छोटा है। यहां पे बड़े नंबर्स का प्रोडक्ट हो रहा है, यहां छोटे नंबर का प्रोडक्ट हो रहा है, तो मैं बोल सकता हूं n is greater than n dash क्योंकि आपने इंक्रीज किया है। अब आप मेरे को ये बताओ n into एन डैश का वैल्यू क्या होगा। अगर मैं मल्टीप्लाई कर दूं दोनों को तो यहां से ये कटेगा, थ्री से थ्री कटेगा, सब कुछ कट कटा जाएगा आपका। 399 से यहां पे 399 कटेगा, 400 कटेगा, सब कट जाएगा। आपके पास बचेगा n into n dash is actually equal to 401। कैसे? देखिए ये टू इसको काटेगा, थ्री इसको काटेगा, फोर यहां कटेगा, फाइव कटेगा, सब कटेगा। फोर जीरो यहां कटेगा, 399 कट जाएगा, प्लस 401 बचेगा। Since n is greater than n dash, और मैं दोनों साइड क्या कर दूं, n मल्टीप्लाई कर दूं, अगर मैं दोनों साइड n मल्टीप्लाई कर दूं तो आपका क्या मिलेगा, we have n square is greater than, ये वैल्यू क्या है 401। एन स्क्वायर 401 से ज्यादा होगा, आपको पता है, ये ठीक है। मैंने पहला चीज लिखा n square is greater than 401, तो मैं यहां से बोल सकता हूं n is greater than 20, पक्का एन 20 से ज्यादा होगा बिकॉज 20 पॉइंट समथिंग होगा। तो मेरा पहला आउटकम निकला है एन तो 20 से ज्यादा है। आई थिंक अब आप मेरे को समझ में आ गया होगा, मैंने लोअर रेंज निकाल दिया है। अपर रेंज कैसे निकालते हैं, तो चलिए हम लोग निकालते हैं अपर रेंज नेक्स्ट स्लाइड में।
तो पहली बार मैंने क्या किया था, एक एक को इंक्रीज किया था, अब एक एक को डिक्रीज करते हैं, बट अब जैसे ही डिक्रीज करोगे ये आपका जीरो हो जाएगा और ये वन हो जाएगा, बट हम जीरो कर नहीं सकते। तो मैं ऐसा करता हूं इस नंबर को यहां से हटाते हैं और इसको एन बाई टू लिखते हैं। तो this was n by two यहां पे हुआ है। अब मैं लिखता हूं एन डबल डैश और सबको घटाता हूं एक एक। यहां फोर बाई थ्री को मैं लिख सकता हूं थ्री बाई टू, यहां मैं लिख सकता हूं फाइव बाई सिक्स, यहां मैं लिख सकता हूं seven by six, sorry five by four, not this, एक एक घटा रहे हैं। और आप जाओगे और इसको आप लिखोगे three ninety nine divide by three ninety eight। फिर से n by two जो आपका नंबर है और आप n double dash को मल्टीप्लाई करोगे तो देखो कट क्या रहा है आपका, आपका 398 यहां पे कट करेगा, 399 यहां कट करेगा, ये आपका कट करेगा, आपका 7 कट हो रहा होगा, आपका 8 कट हो रहा होगा, आगे जाके आपका 6 कट हो रहा होगा, आपका 5 कट हो रहा होगा, आपका 4 भी कट हो रहा है, आपका 3 भी कट हो रहा है। बच क्या रहा है आपके पास, आपके पास बच रहा है 2 एंड आपके पास बच रहा है क्या 400। ये दोनों मल्टीप्लाई होगा तो ये जो वैल्यू होगी ये 200 के बराबर होगी, आपको ये पता होना चाहिए। अब ये देखो n by two और n में कौन बड़ा है, यहां देखो four by three and three by two में अगर मैं कंपेयर करूंगा तो आपको पता चल जाएगा कि आपका थ्री बाई टू ज्यादा है, तो यहां पे n double dash बड़ा है। दोनों साइड मैं n multiply करता हूं और better n by two multiply करता हूं तो ज्यादा बेटर होगा। तो ये जो दिखेगा ये दिखेगा n square divide by four should be less than equal to, ये जो वैल्यू है 200 है। सो यहां से आपका निकलेगा n square should be less than equal to 800 और एन स्क्वायर अगर 800 से कम है सो यहां से हम बोल सकते हैं n should be less than 28। First slide से हमारा क्या था, फर्स्ट स्लाइड से n 20 से ज्यादा था और सेकंड स्लाइड से n 28 से कम है। तो ये हमारा बेस्ट ब्रैकेट होगा इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का और answer of this question is option number A. पहले आपने एक एक इंक्रीज किया, मल्टीप्लाई किया, अगली बार एक एक डिक्रीज किया बट टू को शिफ्ट करके मल्टीप्लाई किया और आपने आंसर निकाल दिया। तो ये सबसे टफेस्ट क्वेश्चन का सबसे बेसिक अप्रोच है फ्रैक्शन मेथड जो मैं आपके सामने देना चाहता हूं। अगर आपको कोई Doubts हो तो आप मेरे से Doubts पूछ सकते हैं और पूछ कैसे सकते हैं, ये मैंने क्रिएट किया है फोरम पे डाउट थ्रेड। आपका कोई भी डाउट हो वहां पे आप डाउट मुझसे पूछ सकते हैं, मुझको टैग कर सकते हैं और मैं अपना बेस्ट दूंगा, आप अपना बेस्ट दीजिए, मिलकर रिजल्ट को क्रैक करते हैं। Actually when it's maths it must be maths by Amiya और मिलकर रिजल्ट को क्रैक करते हैं। Myself Amiya, God bless you, happy learning and मिलते हैं अगले Doubts में बहुत जल्द और बहुत चीज आपके प्रैक्टिस के लिए सामने है। बने रहिए, दूसरों को बताइए। एंड मैं आपसे लास्ट में यही बोलना चाहता हूं कि आपका लाइक शेयर सब्सक्राइब कभी-कभी हमारे टीम को मोटिवेट करता है, जो ये स्क्रीन शेयर करने का ऑप्शन देती हैं, ये थ्रेड क्रिएट करने का ऑप्शन देती हैं और बहुत कुछ आपको देती हैं टेक्निकल सपोर्ट। तो उनके लिए प्लीज एक लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब तो बनता ही बनता है। मिलते हैं अगले वीडियो में बहुत जल्द। God bless you, happy learning and bye bye.